तो मालवे पर आते बाई यह डवल एड़ी में चीज है यह कोटा को फिल करता है खुबसूरती में यह देखो इनके पास यह मालवा है को इसकी क्या डटेल है थर्टी नाइन थर्टी नाइन के हाइट होंगी इसकी और वेट के इसका एक स्टो तीस किलो तो गाइज अभी आपने शेरू भाई के दोस्त है तो इनके पास भाई एक नंबर कॉलिटी के बखरे मैं अभी सबसे पहले स्टार्ट कर रहा हूं एक पर बहुत प्रेश बखरा है और जगा देखा बखरे के अंदर एक नंबर और अच्छा बहुत अच्छे से पहुंच जाएंगा तो इनके बाद इससे बहुत सारे बखरे तो हैट कितने होंगी 40 होंगी 40 तो शेरू बाँ पास के पहला वह तो यह सब यह कि बेच बेचने वाले बकरे ना तो यह सबका जो रे्ट हे यह नमबर दूंगा नमबर पर बताएंगे नमबर पर बाताएंगे तो दूसरे बखरे पर आते तो उनका यह मालव आये मालव आने वहला पर यह डॉबल एड़ी में चीज है यह कोटा को फिल करता है खुबशूर है इसका 90 kg 90 kg इसके वजे से हैं क्योंकि बाखी बख्रों से हाइट में कम है लेकिन उसकी फ्रेम ना एक नमबर से माशालला भरा भुआ बख रही है और कितना दात पर फ्रेश चार दात पर बख रही है तो रखने के लिए तो एक नमबर पूरा ब्रेडर लाइन का बख रहा ह है तो इसका भी प्राइज इस पर ही देंगे जो भी रहेंगा इसका और कौन से अपने बास और यह वाला देखो भाई यह घोडे जैसा सोजत है बहुत टाइम बाद मतलब लाज बख रित के बाद पहली बार में इसा बख रहा देखा हूं एकडम घोडे जैसा सोजत है इन भाई यह फ्रेम देखो मैं दिखा दो जाते हैं यह सारे बखरे ब्रीडर लाइन के वाई पेट देखो बखरेगा और जो घोड़े जैसा बजब शेप आता है पुरा प्रॉपर तरीके से और मार्बल खूर और मार्बल सिंग में बखरा यह देखो तो यह भी जो सारे बख बखरेगी यह बिना सिंग वाला बुंदा बख रहा है लेकिन गुलाबी में पूरा भाई इसकी क्या टीटेल है 40 प्लस हाइट होंगी 40 प्लस हाइट है बखरेगी और वेट कहा इसका 130 किलो भाई 130 किलो बतला आराम से होंगा क्योंकि भरा हुआ बखरा है पूरा अभी आप Kent बखरेगी फ्रेम थे ना बहुत लंबी होती जैसे सोजयत घोते तो वह सबसे मैं ने में मारे गां टो ऑृब ओ अर्कर है avanzesnew है बार-भार से डर लग रहा है बहुत एसकी इग्रेसिविव तो उसकी vfires मैं दिखाता हूं Mesha reform बाजु में जा उसके कि अभी देखो बखरा देखो 130 किलो का बखरा यह सोज़त में और सोज़त इतनी प्यारी जाते खुब्सूर्थी की साथ वेट भी बहुत अच्छा पकड़ती और गरीब होते कुछ-कुछ बखरे सोज़त के और बाकी तो एग्रेसिव भी होते सिंग वाले तो यह वाला भी ह रख सकते हो अगले साथ तो गाइस यह वाला इन-लाइन फोर इंजय ने इनके बाड़े का यह देखो कर आवास कर अभी थोड़ी आवास कम हो गए इसकी नदे इन-लाइन फोर इंजय ने अभी जो दिखाया उससे भी जाधा अग्रेसिव हुए तो गाइस शेरु भाई का नंबर लेते हैं क्या नंबर है आपका नाइन टू एट फॉर एट नाइन ट्री नाइन तो डिस्प्ले पे नंबर आ रहा होंगा तो और भी बहुत सारे बखरे अभी मेरे आने से पात-दस मेट पहले पाच्छे बखरे गये तो बहुत सारे बखरे बिके इनके क्यों विक् करने के लिए बच्चे लेना है तो उनको कॉंटक करो और मेंको एक चीज अच्छी मालूम पढ़ी कि नितिन भाई के दोस्त है तो आपन गिंदास इनके पास भी फूट करने के तभी आ सकते हैं तो वीडियो को यह तक देख लिया है तो लाइक करना चैनल करने हो तो सब्स